भाइयों नमस्कार। आज जो है हम आपको बताने जा रहे हैं बैगन के खेती के बारे में। अभी बैगन में बहुत सारा प्रॉब्लम आ रहा है। आज जो है हम एक प्रॉब्लम जो है वो है रूट एंड शूट बोरर, जिसको तना छेदक के नाम से जाना जाता है। आज उसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। बताने से पहले आप जो है हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हमेशा नया वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। चलिए हम चलते हैं आगे। अब हम देख देखिए बैगन में पूरा फूल फल सब पकड़ा हुआ है, लेकिन सबसे बड़ा समस्या यहाँ ये इसमें फल भी फल भी जो है देखिए बहुत अच्छा फल पकड़ा हुआ है, लेकिन यहाँ देखिए यहाँ देखिए फल में कीड़ा लगा हुआ है। ये देखिए देखिए छोटा छोटा कीड़ा नज़र आ रहा है, जिसको आप एकदम बारीकी से देख सकते हैं। ये है रूट एंड शूट बोरर हो रहा है। इस तना को हम तोड़ते हैं। देखिए यहाँ पर जो है कीड़ा लगा हुआ है। देखिए देखिए यहाँ पर जो है ये कीड़ा जो है इसको नुकसान किया हुआ है। और भी बहुत सारा है। देखिए देखिए ये कीड़ा जो निकल रहा है, ये सब रूट एंड शूट बोरर है। देखिए ये कीड़ा देख रहे हैं, ये कीड़ा बहुत पौधा के लिए बहुत घातक है। और अभी जो है और सारा बहुत हम आपको पौधा दिखाने जा रहे हैं। हाँ तो दोस्तों देखिए यहाँ भी ये डाली जो है ये लटका हुआ है। यहाँ देखिए ये भी डाली जो है कीड़ा लग गया है, तना छेदक। ये भी देखिए तना छेदक का है। ये देखिए तना छेदक का है। यहाँ भी देखिए तना छेदक का है। ये जो है ये रूट एंड शूट बोरर है, जिसको फल छेदक और तना छेदक हम कहते हैं। अब जो है ये बैगन में ही ज़्यादा लगता है। अब जो है हम आपको बताएंगे कि ये किस कारण से लगता है। ये जो है समय पर इसका लेवल का जो दवा है वो नहीं मिल पाता है, या कोई किसान देने में सक्षम नहीं है नहीं है या नॉलेज नहीं है, इसीलिए किसान जो है ऐसा परिस्थिति से किसान गुजरता है या गुजरना पड़ता है। चलिए हम आगे देखते हैं कि इसको कैसे बचाया जा सके। दोस्तों इससे जो है बचने के लिए जो उपाय है हम आपको बता रहे हैं, लेकिन पहले ये देखिए, कोई भी किसान कितना ही बड़ा पैमाना पर खेती कर ले, नॉलेज नहीं है तो वो उपज नहीं ले सकता है। वो बीमारी से ही परेशान रहेगा, कीड़ा से ही परेशान रहेगा, तो फिर वो उपज क्या लेगा। उसके लिए नॉलेज ज़रूरी है। इसीलिए हम वीडियो के माध्यम से किसान भाइयों तक अपना नॉलेज पहुंचाना चाहते हैं, ताकि वो जो है अगला बार से ऐसा परेशानी से नहीं गुजरे।
तो इसमें जो है हम इमामेक्टिन जो है वो 10 ग्राम 15 लीटर पानी में मिला करके, जो कि प्लांट कंपनी का इमाटिन के नाम से आता है, और आपका क्लोरोपोरिफोस 50 परसेंट और साइपरमेथ्रिन पाँच परसेंट दो एम एल प्रति लीटर, ये दोनों मिला करके और यदि हम स्प्रे करें तो इसका जो है निदान हो सकता है और हम इस कीड़ा से बच सकते हैं। बहुत ऐसा फार्मर हैं जो कि कहते हैं कोराजीन, कोराजीन का भी हम स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन कोराजीन का स्प्रे करने से क्या होगा कि ये जो फल है लगातार तीन चार बार स्प्रे करने से ये टाइट हो जाएगा। लेकिन अभी जो हम आपको दवा बताएं उस दवा में ऐसा कोई स्थिति नहीं है, हम दवा भी आपको दिखा रहे हैं। और दोस्तों इसके साथ हमको ये भी ध्यान देना है कि मान लेते हैं कि हम इमामेक्टिन और आपका साइपरमेथ्रिन जो है हम मिला करके मार रहे हैं, क्लोरोपोरिफोस और साइपरमेथ्रिन, तो हम एक बार स्प्रे करेंगे। एक बार जो है हम पंद्रह लीटर पानी में दस ग्राम इमामेक्टिन और साइपरमेथ्रिन फिफ्टी परसेंट और क्लोरोपोरिफोस पाँच परसेंट ये मिक्स करके मारेंगे। फिर दो तीन बार जो है हम सिर्फ साइपरमेथ्रिन पाँच परसेंट, साइपरमेथ्रिन पचास परसेंट और क्लोरोपोरिफोस पाँच परसेंट मिला करके मारेंगे। दोनों मिक्स करके बार बार हम नहीं करेंगे, एक बार दोनों मिक्स करके मारेंगे और दो से तीन बार सिर्फ सिंगल दवा मारेंगे। उसमें क्या होगा कि दवा जो है वो पौधा के साथ मतलब अनिश्चित काल के लिए ऐसा संबंध नहीं रखेगा, और नहीं तो दोनों मिला के हम बार बार मारेंगे तो फिर जो है दवा काम करना बंद कर देगा और फिर उससे ज़्यादा पावर का दवा का इस्तेमाल हमको करना पड़ेगा। दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आपको और दूसरा चीज़ के बारे में बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, नमस्कार।